हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे। आज हम एक सबक पढ़ते हैं जिसका उन्वान है हमदर्दी। हमदर्दी सबक के मुसन्निफ़ है डिप्टी नज़ीर अहमद। डिप्टी नज़ीर अहमद उर्दू के मशहूर अदीब और आलिम थे। उन्होंने बच्चों के लिए भी बहुत कुछ लिखा है। इस सबक में उन्होंने एक बच्चे का वाक़या बयान किया है जो दूसरों के साथ हमदर्दी करता है और मुश्किल घड़ी में काम आता है। जो लोग परेशानी में हो, हमें उनकी मदद करनी चाहिए। इस सबक में डिप्टी नज़ीर अहमद ने अपने ज़माने की दिल्ली की आम बोलचाल की ज़बान इस्तेमाल की है। तो आए हम इस सबक को पढ़ें। हमदर्दी। एक मर्तबा ईद को एक बड़ी भारी टोपी मुझको अम्मी जान ने बना दी थी। वही टोपी ओढ़े हुए खाला जान के यहाँ जाता था। मियाँ मिस्किन के कूचे में पहुँचा तो बहुत से चपरासी प्यादे एक घर को घेरे हुए थे और बहुत से तमाशाई भी वहाँ जमा थे। ये देखकर मैं भी उन लोगों में जा घुसा। मालूम हुआ एक गरीब, निहायत गरीब बूढ़ी सी औरत है, छोटे छोटे कई बच्चे हैं। सरकारी प्यादे उसके मियाँ को पकड़े ले जाते हैं, इस वास्ते कि उसने किसी बनिया के यहाँ से उधार खाया था और बनिया ने इस पर डिग्री जारी कराई थी। वो मर्द मानता था कि कर्ज़ा वाजिब है। यहाँ कहता था कि मैं क्या करूँ, इस वक्त बिल्कुल तही दस्त हूँ। तही दस्त होना यानी खाली होना। हरचंद इस बेचारे ने बनिए की और सरकारी प्यादों की बेहतरी खुशामद की, मगर न बनिया मानता था न प्यादे बाज आते थे और पकड़े ले जाते थे। लोग जो वहाँ खड़े थे उन्होंने भी कहा, लाला जब तुमने इतने दिनों सब्र किया, दस या पाँच रोज़ और सब्र कर जाओ। बनिया बोला, अच्छी कही मियाँ जी, अच्छी कही। बरसों का नान हुआ और रोज़ की टाल मटोल।
नानवा यानी कर्ज। भगवान जाने अभी खान साहब की इज़्ज़त उतरवाए लेता हूँ। वो शख्स पर डिग्री जारी थी, गरीब तो था, लेकिन गैरतमंद भी था। बनिया ने जो इज़्ज़त उतरवाने का नाम लिया, सुर्ख हो गया और घर में घुस तलवार मियान से निकालना चाहता था कि बनिए का सर अलग कर दे, कि उसकी बीवी उसके पैरों में लिपट गई और रो कर कहने लगी, खुदा के लिए क्या गज़ब करते हो? यही तुम्हारा गुस्सा है तो पहले मुझ पर और बच्चों पर हाथ साफ करो, क्योंकि तुम्हारे बाद तो हमारा कहीं भी ठिकाना नहीं। माँ को रोता देखकर बच्चे इस तरह धाड़ मार कर रोए कि मेरा दिल हिल गया। दौड़कर सब के सब बाप को लिपट गए। उनकी ये हालत देखकर खां साहब भी ठंडे हुए और तलवार को मियान में डालकर खूंटी से लटका दिया और बीबी से कहा अच्छा तो नेक वक्त, फिर मुझको इस बेइज्जती से बचाने की कोई तदबीर बता। बीबी ने कहा, बला से, जो चीज़ घर में है उसको देकर किसी तरह अपना पिंड छुड़वाओ। तुम किसी तरह रह जाओ तो फिर जैसी होगी देखी जाएगी। तवा, चक्की, पानी पीने का कटोरा, नहीं मालूम किन किन वक्तों की हल्की हल्की बेकली दो पतीलियाँ, बस यही इस घर की कुल कायनात थी। चांदी की दो चूड़ियाँ, लेकिन ऐसी पतली जैसे तार, उस नेक बख्त औरत के हाथों में थी। ये सब सामान खां साहब ने बाहर लाकर उस बनिए के रूबरू रख दिया। अव्वल तो बनिया उन चीज़ों को हाथ ही नहीं लगाता था। लोगों ने बहुत कुछ कहा सुना, यहाँ तक कि उन सरकारी प्यादों को भी रहम आया। उन्होंने भी बनिए को समझाया। बारे खुदा खुदा करके वो इस बात पर रजामंद हुआ कि पाँच रुपये असल, दो रुपये सूद, सातों के सातों दे दे तो फारिग खती लिख दे। लेकिन खां साहब का कुल असासा चार साढ़े चार से ज़्यादा का ना था। तब फिर घर गए तो बीबी से कहा कि अढ़ाई रुपये की कसर रह गई है। बीबी ने कहा, अब तो कोई चीज़ मेरे पास नहीं। हाँ, लड़की के कानों में चांदी की बालियाँ हैं, देखो जो उनको मिलाकर पूरी पड़े।
वो लड़की कोई छः बरस की थी, बस बयाना जैसी हमारी हमीदा। अम्मा जो लगी उसकी बालियाँ उतारने तो वो लड़की इस हसरत के साथ रोई कि मुझसे ज़ब्त न हो सका। मैंने दिल में कहा कि इलाही, इस वक्त मुझसे कुछ भी उसकी मदद नहीं हो सकती। फ़ौरन ख़याल आया कि एक रुपया और कोई दो आने के पैसे तो नकद मेरे पास हैं, देखो टोपी बिक जाए तो खान साहब का सारा कर्ज चुक जाए। बाज़ार तो करीब था ही। फ़ौरन मैं गली के बाहर निकल आया। रोमाल तो सर से लपेट लिया और टोपी हाथ में लिए एक गोटे वाले को दिखाई। उसने छः की आँकी। मैंने छूटते ही कहा, ला बला से छः ही दे। गर्ज छः वो एक मेरे पास नकद था। सातों रुपये मैंने चुपके से इस औरत के हाथ में रख दिए। तब तक प्यादे खां साहब को गिरफ़्तार करके ले जा चुके थे और घर में रोना पीटना मच रहा था। दफ्तन पूरे सात रुपये हाथ में देखकर उस औरत पर शादी मुर्गी सी कैफियत तारी हो गई। शादी मुर्गी यानी बेहद खुशी। उस खुशी में उसने कुछ नहीं सोचा कि ये रुपया कैसा है और किसने दिया है। फ़ौरन अपने हमसाए को रुपया देकर दौड़ाया और ख़ुद बच्चों समेत दरवाजे में आ खड़ी हुई। बात की बात में खान साहब छूट आए तो बच्चों को कैसी खुशी हुई कि कूदे और उछले, कभी बाप के कांधे पर, कभी माँ की गोद में और कभी एक पर एक। अब उस औरत को मेरा ख्याल आया और बच्चों से बोली कि कमबख्तो, क्या उधम मचाई है, मेरी तरफ इशारा करके। दुआ दो इस अल्लाह के बंदे की जान व माल को, जिसने आज बाप की और तुम सब की जानें रख ली, नहीं तो टुकड़ा मांगे न मिलता। कोई चाचा या मामू बैठा था कि वो उसको तुम्हारा दर्द होता, इस मुसीबत के वक्त तुम्हारी दस्तगिरी करता। सिर्फ एक बाप का दम का सहारा कि अल्लाह रखे, उसके हाथ पांव चलते हैं तो मेहनत से मज़दूरी से खुदा का शुक्र है, रूखी सूखी रोज़ के रोज़ दो वक्त नहीं तो एक ही वक्त मिल तो जाती है।
हमारे हक़ में ये लड़का क्या है? रहमत का फरिश्ता है। न जान, न पहचान, न रिश्ता, न नाता। और इस अल्लाह के बंदे ने मुट्ठी भर रुपए देकर आज हम सबको नए सिरे से ज़िंदा किया। वो बच्चे जिस शुक्रगुजारी की नज़र से मुझको देखते थे, उसकी मुसर्रत अब तक मैं अपने दिल में पाता हूँ। रुपया खर्च करने के बाद मुझको उम्र भर में भी ऐसी खुशी नहीं हुई जैसी उस दिन थी। तो ये था आपका सबक, हमदर्दी। इस सबक से हमें एक सीख मिलती है कि हमें मुसीबत ज़दा लोगों की मदद करनी चाहिए और हर इंसान से हमदर्दी करनी चाहिए। अल्लाह उसी में राज़ी होते हैं। आए अब इस सबक के अल्फाज मानी को पढ़ें। प्यादे, जिसका मतलब है पैदल सिपाही। डिग्री डिग्री का मतलब है अदालती फ़ैसला, सरकारी हुक्म। वाजिब वाजिब यानी जिसे जिसका अदा करना ज़रूरी हो, यानी लाज़मी। तही दस्त यानी खाली हाथ, मुफलिस। नानवा, जिसका मतलब है कर्ज़, चढ़ी हुई रकम, दिल दहल जाना, काँप जाना, नेक बख्त, सीधा सादा शरीफ आदमी। तदबीर, इसके माने हैं तरकीब, हिकमत। पिंड चढ़ना पिंड चढ़ना के मतलब है पीछा छुड़ाना। कायनात कायनात का इस सबक में मतलब है सरमाया, पूंजी। रूबरू रूबरू यानी आमने सामने। रजामंद होना यानी बात मान लेना। फ़ारिग खती यानी रसीद। इसके और एक माने हैं कर्ज़ के वसूल हो जाने का सर्टिफिकेट। असासा यानी सामान, पूंजी। कसर यानी कमी। बईना यानी हूबहू, ठीक यही। आँकना यानी कीमत लगाना। दफ्तन यक बयक और एक माने है अचानक। शादी मुर्ग यानी खुशी के मारे मर जाना। कैफियत कैफियत के माने हैं हालत। हमसाया हमसाया यानी पड़ोसी। शुक्रगुजारी यानी एहसानमंदी। दस्तगिरी करना यानी मदद करना, सहारा देना, ये एक मुहावरा भी है। मुसर्रत यानी खुशी।
तो ये था सबक हमदर्दी। हमें उम्मीद है हमारे इस वीडियो से आपको इस सबक पढ़ने में आसानी हुई होगी। अब आप खुद इस सबक को दोबारा पढ़ने की कोशिश करें ताकि आपके उर्दू के इल्म में इजाफ़ा हो। आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, वक्त का सही इस्तेमाल करें और सबसे अहम बात, खुश रहें। अल्लाह हाफ़िज़।